Hello students, I welcome all of you in KENE'S EDUCARE. Today we are learning about mensuration. ये आपका चैप्टर है टेंथ मैथमेटिक्स का और आज हमारा इसका लेक्चर नंबर फर्स्ट होगा। तो सबसे पहले जान लेते हैं इस पूरे चैप्टर में हम कौन-कौन सी बातें लर्न करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे mix examples on surface area and volume of different solid figures. उसके बाद हम देखेंगे area of circle, length of arc, area of sector, area of segment of a circle. Okay, तो आइए स्टार्ट करते हैं from first point, mix example on surface area and volume of different solid figures. तो स्टूडेंट्स, ये जो डिफरेंट सरफेस एरिया वॉल्यूम है ऑलरेडी अपने प्रीवियस स्टैंडर्ड में लर्न किया है। ओके, सरफेस एरिया कैसे फाइंड आउट किया जाता है, वॉल्यूम कैसे फाइंड आउट किया जाता है। ओके, तो आइए सभी फॉर्मूला पहले रिकॉल करते हैं। देखिए आपके सामने क्यूबॉइड दिख रहा है, क्यूबॉइड किसे कहेंगे? देखिए यहाँ पर इसका जो फेस है ये दोनों भी क्या होते हैं, डिफरेंट रेक्टेंगल यहाँ पर हो सकते हैं। ओके, या तो ये स्क्वायर भी हो सकता है, ओके, और ये रेक्टेंगल हो सकता है। एक फेस यहाँ पर स्क्वायर एंड अनदर फेस यहाँ पर रेक्टेंगल हो सकता है, उसे हम क्या कहते हैं, क्यूबॉइड कहते हैं। अगर यहाँ पर ऑल फेसेस इक्वल हो तो उसे कहते हैं क्यूब। आई बात समझ में? तो देखिए क्यूबॉइड का पहले लैटरल सरफेस एरिया क्या होता है, two H in bracket L plus यहाँ पर बी होता है। After that total surface area, ये जो यहाँ पर दिख रहा है आपको टोटल सरफेस एरिया क्या होता है, two in bracket L B plus B H plus H L, and after that volume is equal to L multiply by B multiply by H. Okay, length multiply by breadth multiply by यहाँ पर हाइट यहाँ पर हो जाएगा। ओके, सो नेक्स्ट देखिए अभी क्यूब। जैसे मैंने आपको ऑलरेडी यहाँ पर बताया कि यहाँ पर जो सभी जो फेस है यहाँ पर इक्वल हो तो उसे क्यूब कहते हैं। तो देखिए इसका लैटरल सरफेस एरिया क्या होता है, फोर एल स्क्वायर होता है। टोटल सरफेस एरिया होता है यहाँ पर six L square. After that volume is equal to होता है एल क्यूब। आई बात समझ में? सो नेक्स्ट देखिए अभी नेक्स्ट है यहाँ पर सिलेंडर। सिलेंडर किसे कहते हैं? इसका ये जो ऊपर वाला फेस ये सर्कुलर होता है और इसे मैंने यहाँ पर एक्सटेंड कर दिया तो ये मेरा सिलेंड्रिकल बन जाता है। ओके, सो सिलेंडर का सरफेस एरिया क्या होता है, curve surface area two pi R H होता है। Total surface area two pi R in bracket R plus H यहाँ पर हो जाएगा and volume pi R square multiply by H. H क्या होता है, ये हाइट होती है, ठीक है, एच यहाँ पर हाइट, are होता है radius of the upper face circle radius. Okay, आई बात समझ में? सो नेक्स्ट वन कोन। अभी कोन का स्लैंट हाइट क्या होता है? स्लैंट हाइट मतलब ये जो स्लैंट में है ये हाइट आपको दिख रही है, जो इंक्लाइन में है उसे स्लैंट हाइट कहा जाता है। ये मेरी परपेंडिकुलर हाइट हो जाएगी, इसे एच कहते हैं। और यहाँ पर जो बेस है उस सर्कल का रेडियस यहाँ पर आर से हम डिनोट करते हैं। तो slant height is equal to L is equal to in square root H square plus R square. Curve surface area pi R L होता है। Total surface area pi R in bracket R plus L हो जाएगा। वॉल्यूम यहाँ पर one by three multiply by pi R square H यहाँ पर हो जाएगा। Okay, so volume, what is the volume of cone? One by three multiply by pi R square H. Okay, सो अभी स्पीयर, जैसे आपका बॉल होता है, टेनिस का बॉल या तो फुटबॉल, ओके, तो उसका सरफेस एरिया क्या होता है, 4 पाई आर स्क्वायर, वॉल्यूम होता है four by three pi r cube. And last one hemisphere, मतलब जो स्पीयर है उसे हमने क्या पर किया, कट कर दिया, तो ये हेमिस्फीयर बनता है। तो उसका कर्व सरफेस एरिया होता है 2 pi r square, total surface area of a solid hemisphere बनता है 3 pi r square and volume यहाँ पर बनेगा two by three pi r cube. आई बात समझ में? तो स्टूडेंट्स आपके नोटबुक में ये सभी फॉर्मूला आपको नोट डाउन करके लिखने हैं, सभी के फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए। Okay, on the base of this all the formula आपको ये सभी न्यूमेरिकल्स आने वाले हैं। ओके, तो आपको सभी ये जो फॉर्मूलाज है आपको याद होने चाहिए। ओके, तो आइए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर first example, the length, breadth and height of a oil can, यहाँ पर देखिए यहाँ पर उन्होंने an oil can are 20 centimetre, 20 centimetre and 30 centimetre respectively. Okay, oil का यहाँ पर एक कैन है। Okay, so how much oil will it contain, यहाँ पर कितना ऑयल यहाँ पर आ सकता है हमें बताना है। अभी students 1 litre is equal to क्या होता है, 1 litre is equal to correct 1000 centimetre cube होता है। ओके, यहाँ पर सेंटीमीटर में दिया है, तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इसका वॉल्यूम फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो ये क्या है, क्यूब है या क्यूबॉइड है? Yes, it is a cuboid. So what is the formula of volume of cuboid? So volume is equal to L multiply by B multiply by H. Length क्या यहाँ पर 20 मल्टीप्लाई बाय 20 मल्टीप्लाई बाय 30। ओके, देखिए टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा twelve, so twelve zero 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 centimetre cube यहाँ पर बन जाएगा वॉल्यूम। बट हमें यहाँ पर लीटर में फाइंड आउट करना है, ऑयल कितना यहाँ पर उस कैन में आता है हमें फाइंड आउट करना है। So therefore oil contain is equal to क्या होगा, 12,000 डिवाइडेड बाय, यहाँ पर देखिए 1 लीटर इज इक्वल टू इतना सेंटीमीटर है, तो हमें क्या करना है, 12,000 centimetre cube is equal to कितना होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए 1000 यहाँ पर आ जाएगा। If I assume this value is x, okay, तो अभी मुझे बताओ यहाँ पर एक्स इज इक्वल टू क्या आएगा, यहाँ पर 12,000 डिवाइडेड बाय 1000 आ जाएगा। Okay, so therefore 1010 1010 get cancel, तो 12 लीटर यहाँ पर आपका आंसर बनता है। Okay, so how many litre it contains oil, 12 litre. So now we solve next one. Question number अभी 2 देखिए, in the adjoining figure shows the measures of joker cap, how much cloth is needed to make such a cap. तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसका सरफेस एरिया फाइंड आउट करना पड़ेगा। ओके, बट स्टूडेंट्स आपको यहाँ पर ये कैप आपको बनानी है, तो ये आपको चाहिए नहीं, आपको just only curve surface area चाहिए। So what is the formula of curve surface area, तो curve surface Area is equal to होता है पाई आर एल। एल क्या होती है? स्लैंट हाइट, आर क्या होता है? रेडियस। तो पाई की वैल्यू आपको लेनी है 22 बाई सेवन, गिवन नहीं दिया है तो आप 22 बाई सेवन लेंगे। आर की वैल्यू है 10 सेंटीमीटर, एल है यहाँ पर 21, सो सेवन वन जा सेवन थ्री जा हो जाएगा। देखिए 30 मल्टीप्लाई बाय 22 हमें यहाँ पर करना होगा, सो we get 660, 660 centimetre square. Okay, आपको कितना क्लॉथ यहाँ पर चाहिए? 660 सेंटीमीटर स्क्वायर इतना क्लॉथ आपको चाहिए। I think ये क्वेश्चन आपको समझ में आ चुका होगा। तो स्टूडेंट्स आइए कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं। ये जो क्वेश्चन है ये अभी मिक्स क्वेश्चन होंगे। Okay, so the radius and height of the cylindrical water reservoir is 2.8 metre दिया है, 3.5 metre respectively. How much maximum water can the tank hold, उस टैंक में कितना वाटर यहाँ पर आ सकता है हमें बताना है। और person need 70 litre of water per day, एक पर्सन को 70 लीटर वाटर चाहिए, तो how many person is the water sufficient for a day, कितने पर्सन के लिए यहाँ पर वाटर सफिशिएंट है हमें बताना है। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पर गिवन डेटा लिखते हैं। देखिए गिवन क्या क्या दिया है, यहाँ पर रेडियस दिया है क्या, एस दिया है। So R is equal to 2.8 metre. After that height दिया है, यस दिया है 3.5 मीटर। पाई की वैल्यू आपको 22 बाई सेवन लेनी है। So capacity of water reservoir, capacity of water reservoir, okay, is equal to क्या आ जाएगा, reservoir is equal to volume of cylindrical reservoir, मतलब पाई आर स्क्वायर एच यहाँ पर होगा। सो 22 बाई सेवन मल्टीप्लाई बाय are का स्क्वायर मतलब 2.8 मल्टीप्लाई बाय 2.8 मल्टीप्लाई बाय हाइट यहाँ पर कितनी है 3.5। ओके, अगर इसे आप सॉल्व करते तो we get answer 86.24 metre cube. Okay, अभी देखिए स्टूडेंट्स हमें, हमें यहाँ पर इसे लीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। सो देयरफॉर लीटर में क्या होगा, सो 86.24 मल्टीप्लाई बाय 1000। ओके, सो देयरफॉर कितना लीटर यहाँ पर आ जाएगा, सो because यहाँ पर 1 metre cube is equal to क्या होता है 1000 litre. Okay, and 1 litre is equal to 1000 centimetre cube. Okay, आई बात समझ में? So therefore we get 86,240 litre. Okay, यहाँ पर इतना मिला। अभी water in the tank sufficient for हमें फाइंड आउट करना है कितने पर्सन के लिए। So therefore water in tank sufficient For how much person? 86240 divided by 70 करना है, so 1010 get cancel, so we get 1232 persons. Okay, तो आपका आंसर क्या आ गया? 1232 परसेंट के लिए वाटर सफिशिएंट है। आई बात समझ में? तो एग्जाम्पल नंबर 2 देखिए अभी, how many solid cylinders of radius 10 centimetre and height 6 centimetre can be made by melting a solid sphere of radius 30 centimetre. तो स्टूडेंट्स देखिए उन्होंने क्या कहा है, हाउ मेनी सॉलिड सिलेंडर्स हमें बनाना है, उसके रेडियस दिया है 10 सेंटीमीटर एंड हाइट यहाँ पर दिया है 6 सेंटीमीटर। हमें ये किससे बनाना है, यहाँ पर एक स्पीयर है, तो ये जो स्पीयर है उसे मेल्ट करके जो मेटल यहाँ से इससे मिलेगा तो उससे हमें सिलेंडर यहाँ पर बनाने हैं। आई बात समझ में? मतलब हमें क्या करना पड़ेगा, इसका वॉल्यूम पहले फाइंड आउट करना पड़ेगा स्पीयर का। तो यहाँ पर स्पीयर का वॉल्यूम मिल गया। आफ्टर that हम यहाँ पर एक सिलेंडर का वॉल्यूम फाइंड आउट करेंगे। ओके, देन हम क्या करेंगे, स्पीयर का जो वॉल्यूम है divided by volume of cylinder, so we get number of जितने भी सिलेंडर यहाँ पर मिलते हैं वो। ओके, सो देयरफॉर यहाँ पर लिखेंगे, so volume of sphere is equal to, okay, तो volume of sphere is equal to, अभी हम एज्यूम करते हैं four upon three pi R cube होता है and volume of cylinder is equal to क्या होगा, yes correct, pi R square H, pi R square H, because इसके आर वेरी, बिकॉज इसका रेडियस अलग है, इसका रेडियस अलग है, हम यहाँ पर इसे कैपिटल से डिनोट करेंगे, उसे स्मॉल से। तो therefore number of cylinder is equal to volume of sphere divided by volume of cylinder. So therefore वो फॉर्मूला यहाँ पर पुट करते देखिए, यहाँ पर four by three pi R cube divided by pi R square H. देखिए pi pi get cancel, so therefore four by three multiply by R कितना यहाँ पर 30 सेंटीमीटर है, मतलब 30 मल्टीप्लाई बाय 30 मल्टीप्लाई बाय 30, थ्री वन जा थ्री टेन जा यहाँ पर हो गया। After that divided by R square, R कितना है रेडियस यहाँ पर इसके 10 है, तो 10 मल्टीप्लाई बाय 10 मल्टीप्लाई बाय 6 यहाँ पर होगा। देखिए 1 10 1 10 गेट कैंसल, 10 वन जा टेन थ्री जा यहाँ पर आ गया, थ्री वन जा थ्री टू जा यहाँ पर आ गया, टू वन जा टू टू जा हो गया। सो 2 मल्टीप्लाई बाय 30 क्या हो जाएगा, 60 हो जाएगा। सो देयरफॉर वी गेट 60।
कितने सिलेंडर यहाँ पर बना सकते हैं हम? यहाँ पर 60 सिलेंडर बना सकते हैं। ओके, सो आई थिंक ये क्वेश्चन आपको अभी समझ में आ चुका होगा। तो स्टूडेंट्स आई थिंक ये क्वेश्चन आपको समझ में आ चुका होगा। तो आज का लेक्चर हम यहाँ पर ही एंड करें। तो आज के लेक्चर में हमने क्या देखा? आज के लेक्चर में हमने देखा what is surface area, total surface area and volume of the different shapes. आई बात समझ में? तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.